Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे CARMINATIVE DRUGS के बारे में। कार्मिनेटिव्स मतलब कि ऐसे मेडिकेशन की जो हमारे पेट में होने वाले गैस के निर्माण को काफ़ी कम करती है और प्रिवेंट करती है गैस फॉर्मेशन को। सो कार्मिनेटिव्स मेडिकेशंस के बेसिक यूज़ के बारे में हम सीखेंगे, उनका वर्किंग मैकेनिज्म और डिटेल में जानेंगे उनके एग्जाम्पल्स। तो कार्मिनेटिव्स मतलब कि ऐसे मेडिकेशंस की जो पेट में गैस के निर्माण को रोकने वाली दवाइयाँ जिनको कहा जाता है, तो उनके डिटेल में स्टडी करते हैं ये लेक्चर के अंदर। EXPERT LECTURE BY AMAR SIR, ASSISTANT PROFESSOR and FOUNDER of PHARMAROCKS. Thank you for be in 1 lakh family of PHARMAROCKS. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, एक्सेस करिए STUDY MATERIAL, test series and VIDEO LECTURE on app PHARMAROCKS. तो अगर आपके पास एंड्रॉयड मोबाइल है तो डाउनलोड कर सकते हैं Android app Google Play Store पर से, और अगर आपके पास आईफोन है तो ऐप स्टोर पर से भी उसको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब समझिए कार्मिनेटिव्स के बारे में। तो कार्मिनेटिव्स को हिंदी में क्या कहा जाता है? तो पेट में गैस के निर्माण को रोकने वाली दवाइयाँ। तो आपको यहाँ पे ही आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि कार्मिनेटिव्स मेडिकेशंस का बेसिक यूज़ क्या है। तो ये मेडिकेशन जब किसी को गैस ट्रबल होता है, गैस रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होता है किसी, किसी पर्सन को, तो ये गैस प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए मेडिकेशंस को हम यूज़ करते हैं कि जो गैस ट्रबल्स होते हैं, गैस रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं, तो उसको ट्रीट करने वाली ये दवाइयाँ है, that is a carminatives. So they are a class of medications which are use to prevent और in a treatment of a gas problem और अ गैस ट्रबल। सो कार्मिनेटिव को कार्मिनेटिवम भी कहा जाता है और उसका प्लूरल बनता है कार्मिनेटिवा। और उसका हम मेन बेसिक समझे तो ये मेडिकेशन एक तो प्रिवेंट करती है formation of gas, gas formation को प्रिवेंट करवाने की, और समझो कि ऑलरेडी गैस आपके स्टमक के अंदर है, इंटेस्टाइन के अंदर है और वो काफ़ी ट्रबल कर रहा है, तो उसको आपकी बॉडी में से बाहर निकालने का काम, that means expulsion of a gas out of the body की, जिसको हम कहते हैं कि फ्लैटुलेंस के थ्रू आपका ये जो गैस है वो आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाएगा, एज वेल एज अंदर ही अंदर वो गैस जो है वो डिजॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से ये मेडिकेशन अपना काम करती है। तो ये इनका दो काम है, एक तो प्रिवेंशन का काम है कि आपके बॉडी के अंदर गैस को फॉर्म ही नहीं होने देगी एक्सेसिव अमाउंट में। और सेकंड, अगर जो जो कोई गैस प्रेजेंट है तो उसको आपकी बॉडी में से बाहर निकलने का, that means expel out भी हम लिख सकते हैं कि एक्सपेल आउट कराए गैस को आपकी बॉडी में से बाहर, एज वेल एज उसका फॉर्मेशन ही कराएगी प्रिवेंट। तो कार्मिनेटिव्स को एंटी फ्लैटुलेंट प्रॉपर्टी है उनके पास, जिनके कारण उनको एंटी फ्लैटुलेंट्स एजेंट भी कहा जाता है और डी फ्लैटुलेंट एजेंट्स भी कहते हैं। यहाँ पे देखो लिखा है कि कार्मिनेटिव्स के पास कौन सी एक्टिविटी है, कौन सी प्रॉपर्टी है फार्माकोलॉजिकली, तो they have a anti flatulent property. And anti flatulent को डी फ्लैटुलेंट भी कहा जाता है। And drug use for the elevation और prevention of excessive intestinal gas and flatulence, कि जो आपको फ्लैटुलेंस होते हैं और एक्सेसिव इंटेस्टाइनल गैस प्रोड्यूस होता है आपकी बॉडी के अंदर, तो उसको एलिवेशन करने का मतलब कि उसको बॉडी में से बाहर निकालने का और साथों साथ उसको प्रिवेंट करवाने का काम करते हैं ये medication. And this are the drug acting on the gastrointestinal tract and provide the pharmacological action in a GI tract and widely used to treat the gas trouble and gas problem. So ये मेडिकेशन का जो काम है एंटी फ्लैटुलेंट का, तो उसके कारण जो गैस रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होते हैं, गैस ट्रबल्स होते हैं, उसको ट्रीट करने के लिए USE किया जाते हैं। और यूजुअली आप देखो तो ये कॉम्बिनेशन में होते हैं कई बार एंटासिड्स के साथ, कि ये आप मार्केटेड फॉर्मुलेशन देखोगे मेडिसिड लिक्विड, तो उसके अंदर देखो एंटासिड भी है, लेबल के अंदर एंटीफ्लैटुलेंट लिखा है। तो एंटासिड मतलब कि एसिडिटी भी कम करेगा ये मेडिकेशन, और साथों साथ जो गैस ट्रबल का प्रॉब्लम है, गैस प्रॉब्लम है, तो उसको भी क्योर करेगा साथों साथ। तो ज़्यादातर कार्मिनेटिव्स ये एंटासिड्स के साथ कॉम्बिनेशन में आपको मार्केटेड फॉर्मुलेशन में देखने को मिलते हैं। तो अब समझना जरूरी है कि गैस ट्रबल क्या है, कि जिसके ट्रीटमेंट में ये कार्मिनेटिव्स USE किए जाते हैं। तो medical condition that may increase the intestinal gas, bloating और gas pain include the following chronic intestinal disease, कि जब इंटेस्टाइनल रिलेटेड कोई डिसीज है, GI tract related disease disorders है, तो उसमें कई बार ये एक सिम्टम डेवलप होता है गैस ट्रबल। तो आपके बॉडी के अंदर गैस जो है वो एक्सेसिव फॉर्म होता जाता है और वो कई बार सिम्टम बनता है अलग अलग डिसीजेस का, जैसे कि क्रोनिक इंटेस्टाइनल कंडीशन से, डाइवर्टिकुलाइटिस है, अल्सरेटिव कोलाइटिस है, क्रोन्स डिसीज है, मतलब कि जो इंटेस्टाइन रिलेटेड आपके अलग अलग डिसीज़ है, कि इंटेस्टाइन्स जो है हमारे, या फिर आपका जो जीआई ट्रैक है, जीआई ट्रैक के रिलेटेड जो अलग अलग डिसीज और डिसऑर्डर्स जो हम कहते हैं, तो उनमें कई बार ये एक सिम्टम बनता है that is a gas trouble. और उसमें क्या होता है कि एक्सेसिव गैस फॉर्म होता है।
नॉर्मल जो गैस फॉर्म होता है तो वो यूजुअली हमारे फ्लैटुलेंस के थ्रू आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाता है, बट जब ये गैस की मात्रा और बढ़ती है तो वो फिर आपको ट्रबल करती है, काफ़ी प्रॉब्लम्स करती है। और इंटेस्टाइनल गैस एक्चुअली क्या है, तो इंटेस्टाइनल गैस प्रोड्यूस कैसे होता है कि जो हम कोई खाना खाते हैं तो वो खाना खाने खाने के बाद जो उसका डाइजेशंस का प्रोसेस होता है, तो डाइजेशन के दौरान जो इंटेस्टाइनल बैक्टीरियाज वगैरह होते हैं वो वहाँ पे फर्मेंटेशंस का प्रोसेस करते हैं, और ये फर्मेंटेशंस के दौरान जो गैस फॉर्मेशन वहाँ पे होता है, तो गैस की जिसको इंटेस्टाइनल गैस कहा जाता है, means different things to different people and everyone has a gas and eliminate it by belching, burping, farting means of flatulence. कि जब आप डकार खाते हैं, बर्फिंग जैसा होता है, बेल्चिंग होता है, फ्लैटुलेंस होते हैं, तो उस वक्त ये गैस जो है वो हमारी बॉडी में से एलिमिनेट हो जाता है, बाहर भी निकल जाता है। एंड ब्लोटिंग और abdominal distension is a subjective feeling that the stomach is larger और फुलर देन नॉर्मल। तो कई बार जो आपको ब्लोटिंग्स जैसा होता है, एब्डोमिनल डिस्टेंशन होते हैं, तो उसका मतलब ये होता है कि आपका स्टमक जो है वो काफ़ी फुल है नॉर्मल के कंपेयर में। वह मतलब कि कई बार एक्सेसिव खाना खा लेते हैं आप तो भी ये प्रॉब्लम होती है। तो एक्सेसिव गैस जो कई बार प्रोड्यूस होता है तो उसके रीजंस यहाँ पे समझते हैं। तो बैक्टीरियल फर्मेंटेशन एक मेन रीज़न है कि gas in your stomach is primarily cause by swallowing the air when you eat और ड्रिंक। जब आप खाना खाते हैं तब एक गैस आता है आपके स्वेलोइंग से, फिर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स, ब्लड स्ट्रीम के थ्रू एंड केमिकल डाइजेशन। तो ये चार तरीक़ों से तो गैस ऐड होता ही है। तो ये फर्स्ट कि जब आप खाना खाते हैं, कोई किसी भी चीज़ को स्वेलो करते हैं, उस वक्त भी गैस जो है वो आपके बॉडी के अंदर एंटर होता है। Most stomach gas is release when burping and flatulence, की जो बर्पिंग होता है ओरल कैविटी के थ्रू एंड फ्लैटुलेंस जो होते हैं एनस के थ्रू, उसके द्वारा ये गैस आपकी बॉडी में से बाहर निकल जाता है। फिर दूसरा जो कुछ गैस है वो बैक्टीरिया जो फर्मेंटेशन का प्रोसेस करते हैं, like bacteria ferment the carbohydrates, fibre and some starch and some sugars that are undigested in your small intestine. तो लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जब ये प्रोसेस होती है बैक्टीरिया द्वारा, बैक्टीरियल फर्मेंटेशन जो कहा जाता है, तो उसके दौरान भी ये गैस जो है वो फॉर्म होता है। And the small intestine absorb the sum of the carbon dioxide and oxygen and rapidly passes the remaining gas to the large intestine. But समझो कि अब लार्ज इंटेस्टाइन तक तो ये गैस पार्टिकल समझो कि इस तरह से आ गए हैं, बट अगर यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन है, कोई डिसीज कंडीशन है या फिर आपको कॉन्स्टिपेशन हुआ है और ऑब्स्ट्रक्शन है, तो ये गैस जो है वो एनएस के थ्रू बाहर नहीं निकल पाएगा और यहाँ से बाहर नहीं निकल पाएगा मतलब कि उसकी मात्रा यहाँ पे ही इंक्रीज होती जाएगी। If obstruction occur in a small intestine, gas pockets can accumulate containing as much as 3500 cubic inches of gas. मतलब कि अब गैस समझो कि बाहर नहीं जा पा रहा है, ऑब्स्ट्रक्शन हुआ है, ब्लॉकेज हुआ है इंटेस्टाइन्स के अंदर, तो ये गैस के जो पॉकेट्स है वो आपके इंटेस्टाइन्स में ही जमा होते जाते हैं और उनकी मात्रा और, और धीरे-धीरे बढ़ती जाएगी। तो इंटेस्टाइनल गैस में होता क्या है यूजुअली, तो उसके अंदर अलग-अलग एलिमेंट्स होते हैं, कंपोजिशंस होते हैं गैसेस का, जैसे कि ऑक्सीजन होता है, nitrogen, carbon dioxide, hydrogen and methane वगैरह होते हैं। तो oxygen, nitrogen and carbon dioxide जो हम स्वेलो करते हैं यार उसमें से ऐड होते हैं कि जो इंटेस्टाइनल गैस के अंदर कार्बन होता है, मतलब कि कार्बन डाइऑक्साइड होता है, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, तो जो हम स्वेलो करते हैं वहाँ से आता है। और हाइड्रोजन एंड मीथेन है वो जो फूड पार्टिकल्स के जो ब्रेकडाउन होता है, उनका फर्मेंटेशन होता है, उनके थ्रू ये गैसेस फॉर्म होते हैं इंटेस्टाइन के अंदर। और फ्लैटुलेंस के थ्रू ये देखो ट्रेस गैसेस के नाइट्रोजन है, oxygen, hydrogen, carbon dioxide, methane वगैरह जो है वो रिमूव हो जाते हैं। तो देखो इनपुट में लिखा है कि air swallowing, acid neutralization, bacterial fermentation, metabolism वगैरह से ये जो गैस जो है वो इनपुट होता है। तो इंटेस्टाइनल गैस रिलीज कैसे होता है, तो जब आपको फ्लैटुलेंस होते हैं कि यहाँ पे देखो एनस के थ्रू या फ्लैटुलेंस के थ्रू ये गैस जो है वो आपके बॉडी में से बाहर निकल जाता है। बट जैसे अभी हमने समझा कि जब वहाँ पे ब्लॉकेज होता है, ऑब्स्ट्रक्शंस होता है, तो ये गैस अच्छे से पास नहीं पाता। तो bacteria also consume some of the gas, but the remaining gas is release when you pass the gas from your anus. Anus के थ्रू ये फ्लैटुलेंस द्वारा ये बाहर निकलता है। और जब ओरल कैविटी की जो हम बात करते हैं तो जब आप डकार खाते हैं, बर्पिंग्स होते हैं, उस वक्त ये गैस बाहर निकल जाता है। तो इंटेस्टाइनल गैस प्रॉब्लम्स होने से क्या होता है कि, अ, बर्फिंग होते हैं, कई बार फ्लैटुलेंस होते हैं या फिर स्टमक पेन जैसी कंडीशन फॉर्म होती है। बिकॉज ये गैस समझो कि अब बाहर नहीं निकल पा रहा, तो वो गैस क्या करेगा, प्रेशर करेगा आपके स्टमक एंड इंटेस्टाइन के वॉल्स के ऊपर, and thus this condition become the painful call a gas trouble और प्रॉब्लम। तो यही प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो मेडिकेशंस यूज़ किए जाते हैं उनको हम कहते हैं कार्मिनेटिव्स। तो कार्मिनेटिव्स क्या करवाते हैं कि जो ऑब्स्ट्रक्शन है वो एक तो ओपन करवाएंगे कि जैसे कि हमने समझा कि इंटेस्टाइन के अंदर ऑब्स्ट्रक्शन है तो फूड का जो वहाँ पे समझो कि जमा हो गया है अनडाइजेस्टेड फूड, और वो कॉन्स्टिपेशन कर रहा है, ऑब्स्ट्रक्शन कर रहा है, या फिर गैस जब इंक्रीज हो जाए तो उसको भी ज़रूरी है बॉडी में से बाहर निकलने का, तो वो सब काम कराएंगे ये हमारे CARMINATIVE DRUGS। तो गैस के सिम्टम्स कैसे बन जाते हैं, तो बर्पिंग होता है, पासिंग द गैस, पेन होता है एब्डोमिनल कैविटी के अंदर, स्टमक फुलनेस जैसा होता है, ब्लोटिंग होता है, और मेनली तो कई बार नोजिया डाइ वॉमिटिंग जैसा पर्सन को फील होता है, एब्डोमिनल ब्लोटिंग होता है, एब्डोमिनल पेन होता है, भूख नहीं लगती पर्सन को, बर्निंग जैसा फीलिंग होता है एंड इनडाइजेशन की भी कंडीशन प्रोड्यूस होती है। तो उसके कोजेस जो हमने समझ लिए कि क्रोनिक इंटेस्टाइनल डिसीज़ के कारण जो अल्सरेटिव कोलाइटिस है, फिर small bowel bacterial growth, food intolerance है, कॉन्स्टिपेशन वगैरह है, तो ये सभी के कारण एक्सेसिव गैस जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो जो कार्मिनेटिव्स USE होते हैं उसमें भी स्पेशली जो ओवर द काउंटर कार्मिनेटिव्स है गैस प्रॉब्लम या फिर गैस ट्रबल को सॉल्व करने वाले, तो उसके EXAMPLE हम देखें तो पेप्टोबिस्मॉल है, उसके बाद एक्टिवेटेड चारकोल आता है, सिमेथिकॉन, डायमेथिकॉन, फिर एंजाइम्स के अंदर देखें तो लैक्टेज एंजाइम है, लैक्टेड और डेरिएज वाला जो एंजाइम एंड बीनो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पेप्टोबिस्मॉल की जो डाइजेस्टिव सिम्टम्स वगैरह के लाइक गैस ट्रबल है, nausea, upset stomach, diarrhoea, heartburn, indigestion, gas trouble, ये सभी को ट्रीट करता है। एज वेल एज जो ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन का आप यहाँ पे प्रोडक्ट देख सकते हैं गैस एक्स, कि जिसके अंदर सिमेथिकॉन 250 mg की जो एंटी गैस एंटी फ्लैटुलेंट के तौर पे काम करता है, साथों साथ ये सिमेथिकॉन। तो सिमेथिकॉन को हमने देखा कि anti foaming agent as well as anti flatulent के तौर पे भी वो काम करता है। तो उसके ये सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल्स कार्मिनेटिव्स के तौर पे काम करती है, और ये बीनो तो वो भी एक काफ़ी हेल्पफुल है कि जो अलग अलग जो ग्लूटेन फ्री प्रोडक्ट्स है ये स्पेशली, एंड उसमें भी अलग अलग जो सप्लीमेंट्स होते हैं कि जो ट्रीट करते हैं आपके गैस ट्रबल्स को, क्योंकि डाइटरी फाइबर्स वगैरह है, दूसरे इंपॉर्टेंट हर्बल रेमेडीज़ भी उसके अंदर कॉम्बिनेशन में रहते हैं। अब आते हैं कि कार्मिनेटिव्स फॉर किड्स, किड्स के लिए कौन से कार्मिनेटिव्स पॉपुलर है। तो किड्स के लिए आप देखो तो छोटे बच्चों में भी कई बार ये प्रॉब्लम्स होता है, गैस ट्रबल वगैरह का, फ्लैटुलेंस का प्रॉब्लम होता है, तो ये प्रॉब्लम उनको ना हो उसके लिए ये जो ग्राइप वाटर्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं कई बार उनको। तो ग्राइप वाटर कई बार ओवर द काउंटर भी मिल जाता है। तो gripe water is an over the counter liquid supplement of sodium bicarbonate and herbs like fennel, ginger, chamomile, dill, lemon balm और peppermint depending on the formula.
कि अलग अलग जो कंपनीज अपने यूनिकनेस के लिए फार्मूला में थोड़ा बहुत चेंजेस करते हैं, बट यूजुअली ये सब इंग्रेडिएंट्स ऐड किए जाते हैं कि जिनके पास कार्मिनेटिव प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटी फ्लैटुलेंस प्रॉपर्टी होती है, और वो ये छोटे बच्चों के अंदर ये गैस ट्रबल या फिर इनडाइजेशंस के प्रॉब्लम होते हैं, तो स्टमक फुल जैसा हो, प्रॉपर डाइजेशन ना होता हो, तो उसके लिए भी ये हेल्प करते हैं एज अ कार्मिनेटिव। अब हम समझे कि जो हर्ब्स यूज़ किए जाते हैं कि पिपरमिंट टी है, कैमोमाइल टी, एनाइस सीड की जो ये स्टार एनाइस जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्टार शेप का ये स्टार एनाइस है, फिर ये फैनल के सीड्स आप देख सकते हैं, कारावे वगैरह है, कारावे, कोरिएंडर, फैनल है, टर्मेरिक एंड असाफोइटिडा। तो असाफोइटिडा की जिसको हींग कहते हैं हम, तो असाफोइटिडा भी एक काफ़ी पावरफुल कार्मिनेटिव के तौर पे काम करता है गैस प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। टर्मेरिक है, फैनल कि जो हमारे इंडियन स्पाइसेस के अंदर यूजुअली खाना बनाते वक्त जो यूज़ किए जाते हैं मसालों के अंदर, तो ये सभी कार्मिनेटिव के तौर पे काम करते हैं। तो साइंटिफिकली भी आप समझ सकते हैं कि जो हम इंडियन फूड सिस्टम जो है पूरी की जिस तरह से हम खाना बनाते हैं, तो उसमें ये सब इंग्रेडिएंट्स खास कर रहते हैं कि कोरिएंडर भी हम यूज़ करते हैं, कारावे डालते हैं, फैनल यूज़ किया जाता है, एनाइस भी यूज़ किया जाता है। तो ये एक नेचुरली हर्ब्स है कि जो कार्मिनेटिव के तौर पे काम करते हैं। तो CARMINATIVE DRUGS के मैकेनिज्म क्या है, कैसे ये काम करते हैं, तो उनके अंदर यूजुअली क्या रहते हैं, ये वॉलेटाइल ऑयल्स रहते हैं अलग अलग। तो the mode of action of carminative herb is largely as a result of the volatile oil they contain. के फैनल है, कारावे, कोरिएंडर वगैरह के अंदर जो उनके अंदर जो ऑयल ग्लैंड्स होती है उनके अंदर वॉलेटाइल ऑयल प्रेजेंस होते हैं। And this compound help in increase gastric emptying. Gastric emptying time होता है वो इंक्रीज करती है and are mildly irritating to the gastric mucosa so that peristalsis is increase. जो पेरिस्टालसिस मूवमेंट है वो इंक्रीज होती है thereby relieving cramping and expelling the gas. कि जो बाउल मूवमेंट कई बार जो स्लो हो जाती है कि इंटेस्टाइन के अंदर या फिर जो हमारे बाउल्स के अंदर जो मूवमेंट स्लो हो जाती है, तो मूवमेंट जब स्लो हो जाती है तो उसके कारण कॉन्स्टिपेशन होता है, गैस रिलीज नहीं हो पाता। तो ये मेडिकेशन क्या करते हैं, ये पेरिस्टालसिस मूवमेंट मतलब कि ये मूवमेंट जो स्लो हो गई थी उसको करवाएगी फास्ट। तो इंटेस्टाइनल मूवमेंट की जिसको हम बाउल मूवमेंट कहते हैं वो इंक्रीज करवाएगी, जिसके कारण जो कॉन्स्टिपेशन मतलब कि अनडाइजेस्टेड फूड भी जब जमा हो जाता है इंटेस्टाइन के अंदर वो वो कॉन्स्टिपेशन करता है, तो वो भी आपके बॉडी में से एक्सपेल आउट होगा और कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम सॉल्व होगा और साथों साथ जो गैस है वो भी एक्सपेल आउट हो जाएगा आपकी बॉडी में से। तो इस तरह से ये कार्मिनेटिव्स अपना काम करते हैं। बट उनके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स भी है कि अगर कोई उसको ओवर यूज़ करता है तो डायरिया हो सकता है कि आप एक्सेसिव यूज़ कर लेते कि जो प्रॉपर ज़रूरी है उसके अमाउंट से ज़्यादा, कि लाइक समझो कि सिमोथिकन को टैबलेट दिन में आप समझो एक ही लेते हैं या फिर दो लेना सही है, बट अगर कोई पर्सन पाँच से छः टैबलेट ले लेता है, ये समझो कि आप दिन में पाँच से लेकर दस एम एल जितना लेते हैं और टू टाइम्स लेते हैं तो वो इनफ है। एज वेल एज ये जो टैबलेट्स एक या दो लेते हैं दैट इज़ इनफ. बट जब कोई ओवरडोज करता है, एक्सेसिव यूज़ करता है और काफ़ी लंबे समय तक यूज़ करता है तो उनके कारण फिर डायरिया हो सकता है आपको, फिर आपको वॉमिटिंग जैसा हो सकता है, डिजीनेस हो सकती है, फेंटिंग भी हो सकते हैं, flushing, irritation, muscle paralysis and trouble in breathing. तो ये सब साइड इफ़ेक्ट्स भी कर सकते हैं ये कार्मिनेटिव्स। तो यहाँ तक लेक्चर में था इम्पोर्टेंस ऑफ दिस कार्मिनेटिव्स, उनके मैकेनिज्म। अब जो गैस ट्रबल के लिए जो नेचुरल रेमेडीज़ की जो हम बात करते हैं कि कार्मिनेटिव्स में भी जो नेचुरल रेमेडीज़ कई बार, तो क्यूमिन सीड तो है कार्मिनेटिव के तौर पे, अजवाइन है, बट कई बार बटर मिल्क भी यूज़ किया जाता है, गार्लिक है, warm water, baking soda, cinnamon वगैरह भी यूज़ किए जाते हैं। तो ये जो होम रेमेडीज़ के देख सकते हैं फ्लैटुलेंस के लिए, लाइक पपाया है, लेमन जूस है, मस्टर्ड के जो सीड है, एज वेल एज कारावे है, टर्मेरिक, कार्डेमम सीड वगैरह भी यूज़ किए जाते हैं एज अ होम रेमेडी। अब कुछ टिप्स देखें कि जो गैस प्रॉब्लम ना हो तो fibres will be introduce slowly, कि जो आप फाइबर कंटेनिंग कोई खाना खा रहे हैं तो आराम से खाइए, स्लोली स्लोली खाइए कि जिससे अच्छे से वो डाइजेस्ट होते जाए। ड्रिंक विथ सिपिंग, सिपिंग के साथ आप कोई भी पानी पीते हो या फिर कोई भी चाय वगैरह या फिर कोई बटर मिल्क, छाछ वगैरह लेते हैं। Don't sleep right after you eat, कि जो राइट साइड कई बार जो आप सोते हैं खाने के खाने के बाद, तो ऐसा ना करें, ये जो है वो गलत है। Always choose the left side, खाना खाने के बाद लेफ्ट साइड ही सोना चाहिए, जिससे ये जो गैस्ट्रिक एसिड भी आपके स्टमक में से ये इसोफेगस की ओर ना जाए, बिकॉज राइट साइड सोने से क्या होता है, ये जो एसिड है वो रिफ्लेक्स होके आपके ये फूड पाइप के अंदर आ सकता है कि जिसको इसोफेगस हम कहते हैं। वॉक अवे मतलब कि थोड़ा आप वॉकिंग करें, एक्सरसाइज करें, स्मोकिंग क्वाइट करें, avoid soda and process food and drink water, अच्छे से पानी पीजिए कि जिससे गैस प्रिवेंट जो है वो हो सके। तो ये थे tips for a prevention of gas problem. तो ये था special lecture about the carminatives. तो लेक्चर नोट आपको PHARMAROCKS के ऐप ऊपर आसानी से मिल जाएंगे कि जो पीडीएफ पीपीटीज रहते हैं लेक्चर की अफोर्डेबल प्राइस में, कि जो यूज़फुल है सभी एग्जाम के लिए। Thank you for watching. Join कर सकते हैं WhatsApp group nine four two six one eight zero three six WhatsApp helpline number है। एक्सेस कर सकते हैं study material, test series and the VIDEO LECTURE on app PHARMAROCKS। Android user है तो डाउनलोड करिए Android app Google Play Store पर से, आईफोन यूज़र है तो ऐप स्टोर पर से डाउनलोड करिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.